हेलो गाइस, एक बार फिर आप सभी का मेरे चैनल में स्वागत है। थैंक यू सो मच कि आप मेरे चैनल्स देख रहे हैं और uh, मैंने जो भी वीडियोस में बताया है वो आप कर रहे हैं। थैंक यू सो मच। ये अच्छा है आपके लिए, आपके बर्ड के लिए। आज मेरा वीडियो थोड़ा अपसेटिंग है क्योंकि मैं आ, मुझे बहुत बुरा लग रहा है। पिछले हफ्ते से अब तक, मतलब ऑलमोस्ट दो हफ्ते से जो व्यूअर्स है, जो सब्सक्राइबर्स हैं, उनमें से ऑलमोस्ट सात लोगों ने मुझे मैसेज किया, मुझे ईमेल किया, कुछ लोगों ने मुझे व्हाट्सएप किया कि उन्होंने आ, उनका बर्ड खो दिया है। खो देने का मतलब यह है कि उनका बर्ड उड़ गया है। तो मुझे ये सुनकर बहुत बुरा लगा कि इन लोगों के बर्ड्स उड़ गए हैं। उसमें से एक सब्सक्राइबर ने मुझे मैसेज किया नेक्स्ट डे कि मुझे मेरा बर्ड वापस मिल गया है। वापस कैसे मिला है वो भी आ, उनका जो बर्ड था वो उड़कर उनके किसी पहचान के घर वाले, मतलब जो नज़दीक, उनके जो घर के नज़दीक रहते हैं, उनके पास उड़कर गया और उन्होंने लाके ये बर्ड दे दिया। तो ये बहुत ही रेयर केसेस में होता है। ये इंक्लूडिंग उनका बोल रही हूँ जिनका वीडियो, जिनका, जिन्होंने जब एक बर्ड खरीदा था, मैंने कहा था मेरा फ्रेंड का बर्ड है, वो जो बर्ड है जिसका वीडियो मेरे चैनल पर है, वो बर्ड भी दो तीन दिन पहले उड़ गया है। तो अभी मेन रीज़न आपको समझना होगा, जब आपका बर्ड दो महीने के एज में आता है, उसका जो फेदर्स है वो पूरी तरह से बढ़ने लगता है। मतलब ये जो ब्लैक वाला फेदर देख रहे हैं आप, रियो का देखो आप, ये ब्लैक जो फ्लाइट फेदर्स हैं वो बढ़ने लगता है। और जब वो बढ़ने लगता है तो ऑब्वियसली उनको एक, वो बच्चे हैं, फेजलिंग्स हैं, इनको फेजलिंग्स कहा जाता है। जब भी भी पैरट अगर वाइल्ड में है, नेस्ट में है, जब वो एग से बाहर आते हैं, जब तक उनके फेदर्स नहीं होते वो नेस्ट में रहते हैं, उनका जो घोंसला है उसमें रहते हैं। और जैसे ही उनके फेदर्स आने लगते हैं वो नीचे ज़मीन पर उड़ के आते हैं, तो उन्हें फेजलिंग्स कहा जाता है। जो टू मंथ्स के बर्ड है उन्हें फेजलिंग्स कहा जाता है। तो जब ये फेजलिंग्स ज़मीन पर आते हैं तो वो यहाँ वहाँ जाते हैं, उड़ते रहते हैं। तो उनके जो पेरेंट्स होते हैं वाइल्ड वाले, वो उन पर ट्रैक रखते हैं, उनको पता होता है बर्ड कहाँ पे हो। इस टाइम पे भी वो अपने बर्ड को अपने मुंह से खिलाते हैं, अपने बेबीज को मुंह से खिलाते हैं, क्योंकि फेजलिंग को विंग्स आने के बाद भी वो अभी भी बेबीज हैं, उनको उड़ना ठीक से आता नहीं है और ना ही उनको खाना ढूंढने आता है। तो ये जो एज है, इस एज में अगर बर्ड उड़ जाता है तो बहुत बुरा है बर्ड के लिए भी। ऑब्वियसली जो बर्ड ओनर है उनको तो हर्ट होता है इमोशनली, वो आ, उनको सैड फील होता है, बट बर्ड के लिए बहुत ज़्यादा बैड है, खतरनाक है, क्योंकि इनको उड़ना आता नहीं है, वो उड़ जाते हैं, कहाँ जाना है क्या करना है उनको समझ में नहीं आता है।
देखिए, रियो ने ऑलरेडी ये टॉय तोड़ दिया है। ये नया वाला टॉय है, उसने ऑलरेडी तोड़ दिया है। ओके सो ये जो बर्ड होते हैं, ये बर्ड को उड़ना आता नहीं है, उनको खाना ढूँढने आता नहीं है। जब ये अपने ओनर्स के घर से उड़ जाते हैं तो वो इसलिए नहीं उड़ते कि उनको जाना होता है। उनको ये विंग्स आए होते हैं फेदर्स आए होते हैं तो उनको जस्ट उड़ने का मन करता है, वो उड़ जाते हैं। अनजाने में उड़ जाते हैं, उनको पता नहीं होता है वो कहाँ जा रहे हैं, कहाँ पहुँचने वाले हैं। तो जब ये चीज होती है, उनको आ, पता नहीं होता है, तो जो ओनर्स हैं, मैं उनसे रिक्वेस्ट करती हूँ कि आपका जो बर्ड टू से फोर मंथ वाला बर्ड है, टू टू फोर मंथ वाला बर्ड, उस पर ध्यान रखिए, उसको खुला ना छोड़िए। अगर वो रूम में खुला है तो खिड़कियाँ दरवाजे बंद करके रखिए, मेन डोर्स बंद करके रखिए, ताकि वो उड़कर बाहर ना जाए, क्योंकि ये एज बहुत ही फ्रजाइल है, उनको खाना ढूँढने नहीं आता है, उनको कहाँ जाना है पता नहीं होता है। कुत्ता बिल्ली उनको काट के खा लेगी, या तो फिर दो दिन अगर उनको खाना नहीं मिला वो खुद ही वैसे ही भूख से मर जाएँगे। तो इसलिए प्लीज बी केयरफुल। जिनके पास भी अभी इस टाइम पे जो मेरे वीडियोस देख रहे हैं, अगर आप लोगों के पास आपका बर्ड अभी आपके पास है, जो टू मंथ्स का है, थ्री मंथ्स का है, फोर मंथ्स का है, ये बर्ड्स ही ज्यादा उड़ने की सोचते हैं, उड़ जाने की सोचते हैं, क्योंकि उनको बाहर जाना होता है, उनको कुछ ना कुछ करना होता है। चार महीने के ऊपर वाले जो बर्ड होते हैं उनको थोड़ा अंडरस्टैंडिंग आता है कि क्योंकि वो प्रैक्टिस करते हैं घर के अंदर ही उड़ने की, तो उनको वो एक आदत हो जाता है कि वो घर के अंदर ही रहते हैं। मैं ये नहीं बोल रही हूँ चार महीने वाला बर्ड को अगर आपने दरवाजा खोल के दे दिया तो वो बाहर नहीं उड़ेंगे, वो भी उड़ जा सकते हैं, पर आपको केयरफुल रहना है। पर ये जो टू मंथ्स वाले बर्ड है जिनके फेदर्स अभी अभी ग्रो हुए हैं, उनको कुछ पता नहीं होता है, अनजान होते हैं, इनोसेंट होते हैं, इग्नोरेंट होते हैं, उनको पता नहीं होता है। ऐसे बर्ड का आपको बहुत अच्छे से ख्याल रखना है। अगर चार महीने का बर्ड उड़ भी जाता है, आपको एक तसल्ली होगी कि वो सेल्फ फीडिंग पर आ गया है, एटलीस्ट वो खुद कुछ खाएगा। पर जब एक टू मंथ्स का बर्ड उड़ जाता है, उसको तो खाना ढूँढने नहीं आता है, खाना खाने नहीं आता है, हैंड फीडिंग पर रहता है। तो ऐसे वाले बर्ड उड़ने का बहुत बुरा होता है, क्योंकि वो डेफिनेटली कहीं ना कहीं जाके मर ही जाएँगे। तो मेरा ये वीडियो बनाने का मकसद ये है कि मैं आपको बताऊं, इन्फॉर्मेशन दूं, आपको सलाह दूं, आपको सजेस्ट करूं कि आपको करना क्या है। I hope जब आप ये वीडियो देख रहे हो आपका बर्ड अभी भी आपके पास है, ताकि आपको प्रिपेयर होने का टाइम मिले, आपको ये वीडियो देख के आपको थोड़ा अंडरस्टैंडिंग हो कि आपको आपके बर्ड का कैसे ख्याल रखना है। और मैं उन लोगों के लिए बहुत सॉरी फील करती हूँ जिनके बर्ड ऑलरेडी उड़ चुके हैं और चले गए हैं और मिलने का कोई होप नहीं है। पर अगर अभी इस टाइम पे आप ये वीडियो देख रहे हैं और आपका बर्ड अभी अभी खो गया है, अभी अभी चला गया है, तो मेरे ये टिप्स आपको काम आएँगे आपके बर्ड को ढूँढने के लिए।
सबसे पहले तो ये कीजिए, मैं पॉइंट्स में आपको बताऊंगी, प्लीज केयरफुली ये वीडियो देखिए। वो लोग जिनके बर्ड अभी भी छोटे हैं उनके पास है, और वो लोग जिनके बर्ड उड़ चुके हैं, तो please be careful and watch this video. अगर आपका बर्ड अभी उड़ा है तो आप एक काम कीजिए, आप पैनिक ना हो। मैं जानती हूँ ये बोलना आसान है, करना मुश्किल है। जब आपका बर्ड उड़ जाता है सबसे पहले आपको होता है, आप पैनिक फील करते हो, आपको लगता है कि अभी मैं क्या करूं, मैं कहाँ जाऊं, कैसे लाऊं उसे, मतलब वो वो ही आपके दिमाग में आता है। तो फर्स्ट थिंग आपको करना है, जब आपका बर्ड उड़ता है आप वही खड़े रहिए, भागिए मत, उसके पीछे दौड़िए मत, क्योंकि कभी कभी हम उसके पीछे दौड़ते दौड़ते हम उसका साइट खो देते हैं, मतलब वो कहाँ जा रहा है वो देख नहीं पाते। सपोज आप फर्स्ट फ्लोर में रह रहे हो और आपका फर्स्ट फ्लोर से खिड़की से या दरवाजे से आपका बर्ड उड़ रहा है, आपने देखा उड़ गया, तो आप तुरंत फर्स्ट फ्लोर से नीचे आने की कोशिश करते हो। जब वो करते हो आप, तब तक आपको पता नहीं होता है आपका बर्ड कहाँ किस दिशा में उड़ गया है। तो आपको ये करना है सबसे पहले, अगर आपने आपके बर्ड को उड़ते हुए देखा तो वही खड़े रहिए, स्टैंड स्टिल, और अपनी आंखें बर्ड पर ही लगाइए रहिए, मतलब अपनी आंखें बर्ड से हटाइए मत और देखिए, देखते रहिए वो कितनी दूर जा रहा है, कहाँ तक जा रहा है। देखकर वो जब एक जगह जाके पहुंचता है और वहां वो लैंड होता है, वो जगह आपको देखना है। जब आप उस जगह को देखोगे आपको पता चलेगा वो वहां पर बैठा है, तभी आपको एक्शन शुरू करना है, इमीडिएटली भागना है। वो जो जगह पर गया है बर्ड, उस जगह आपको जाना है। अगर आप ऐसे करोगे तो आपका बर्ड कितना दूर गया है, कितने हाइट पर वो उड़ा है, कहाँ है, इसका आपको अंदाजा मिल जाएगा और आपके बर्ड को ढूंढने में आपको आसानी होगी। और बाय चांस उन लोगों के लिए जिन्होंने अपने बर्ड को उड़ते हुए नहीं देखा, जैसे आपका दरवाजा खुला है, केज, बर्ड का केज खुला है, खिड़की खुली हुई है या किसी और ने खोल दिया है, आप किचन में हो, बेडरूम में हो, या तो फिर वो लोग जो काम पर गए हैं या बाहर गए हैं, उनको खबर मिलती है कि उनका बर्ड उड़ गया है। ऐसे लोग जब आप वापस घर आते हो, आपको पहला चीज ये करना है, क्योंकि आपको पता नहीं बर्ड किस डायरेक्शन में उड़ा है, किस जगह गया है, तो आपने क्या करना है, आपका बर्ड जिस जिस लोगों से मिल चुका है, जिन जिन लोगों से मिल चुका है, जिन लोगों को वो जानता है, ऐसे लोगों को शामिल कीजिए और हर जगह फैल जाइए। मतलब आगे पीछे, आपके घर के आगे, आपके घर के पीछे, आपके साइड में, लेफ्ट में, राइट में, जहां पे भी हो, सब जगह लोगों को फैला दीजिए और एक एक करके ढूंढिए। याद रखिए, ऐसे लोगों को आपको ऐड नहीं करना है जिनसे आपका बर्ड डरता है या घबराता है। अगर आपका बर्ड किसी पेड़ पे जाके बैठा है और उसने उस इंसान को देखा जिससे वो डरता है या डर लग रहा है, ऐसे इंसान को देखा, तो वो शायद वहां से भी उड़ के कहीं और दूर चला जाएगा। तो आपको केयरफुल रहना है कि आपका बर्ड उनको मिले नहीं जिनसे वो डरता है। प्लस आपको आपके बर्ड के लिए वो जो केज में रहता है, जो केज में वो आ, सोता है रात में जाके, उसको वो केज का, वो उस केज से फेमिलियर होगा, उसको वो केज की आदत होगी, इसलिए वो केज आपको कैरी करना है। सेकंड, उसका फेवरेट फूड, अगर उसको कोई चीज बहुत अच्छी लगती है, आप दोगे उसे तो वो दौड़ा चलाएगा, ऐसे खाने वाली चीज आपको साथ में रखनी है। पानी लीजिए क्योंकि वो उड़ा है, ऑब्वियसली प्यासा होगा, थका होगा, तो पानी कैरी कीजिए। और अगर आपका बर्ड के साथ कोई कंपेनियन बर्ड या उसका साथी बर्ड, अगर वो मेल है तो फीमेल, फीमेल है तो मेल, ऐसा बर्ड रहेगा, उसे भी साथ लीजिए, उस केज में डालकर साथ लीजिए और साथ लेके जाके ढूंढिए। तो आपको क्या करना है, आपके बर्ड को आपको हर जगह ढूंढना है और उसे आवाजें देनी है, जो आवाज उसको पता है, पसंद है। अगर आप घर पे कुछ आवाज कर रहे हो तो वो जो आवाज सुनकर वो दौड़े आता है या वो भी कुछ रिस्पॉन्स करता है, ऐसा आवाज आपको निकालना है, उसका नाम पुकारना है। अगर ऑब्वियसली अगर आप बर्ड घर पर लाए हो तो आप उसका नाम रखते हो, तो जब आप उसका नाम रखे हो तो आप उसको उस नाम से बुलाते तो होंगे जब आप घर पे थे, आपका बर्ड जब घर पे आपके साथ था, तो वो नाम से आपको उसको बुलाना है और हर वो चीज करनी है जिससे आपका बर्ड इमीडिएटली आपको रिस्पॉन्स करे। बर्ड उड़ता है स्पेशली जो फेजलिंग है, जिसको ज़्यादा फ्लाइट का ट्रेनिंग नहीं है या उड़ने का ट्रेनिंग नहीं है, ऐसा बर्ड जब उड़ता है तो आपको ये पता होगा कि वो लोगों को उड़ना आता नहीं है। डिपेंड करता है उसका फ्लाइट फेदर कितना बड़ा हुआ है। अगर ज्यादा बड़ा हुआ है तो वो ऊपर हाई उड़ने की कोशिश करेगा, अगर वो थोड़ा सा ही उसका फेदर ग्रो हुआ है तो वो जमीन पर ही उड़ता रहेगा, मतलब जमीन को टच करके उड़ता रहेगा डर की वजह से। तो आपको आपके बर्ड को सबसे ऊंची चोटी पर ढूंढना है, ऊंची बिल्डिंग्स में ढूंढना है और आपके बर्ड को आपको जमीन पे ढूंढना है, रोड पे ढूंढना है, कार के नीचे ढूंढना है, इवन आपको किसी के बैकयार्ड में ढूंढना है, मतलब किसी का घर का जो पिछवाड़ा होता है जहां पर ट्रीज वगैरह लगाते हैं वहां पे ढूंढना है। आपके नेबर्स का डोर्स नॉक करिए, उनको उनको बताइए कि आपका बर्ड खो गया है, ताकि वो भी, उनको भी पता चले अगर कुछ आप उनके घर में आके बैठा है या कोई बर्ड वहां पे आ गया है तो वो आपको इन्फॉर्म कर सके। ऐसे लोगों को जाके आप डोर खटखटाइए, शर्माइए मत, डरिए मत। ये टाइम नहीं है जब आपको डरना है, शर्माना है या नए लोगों से नहीं मिलना है। I know ये कोरोना का टाइम है, कोरोना के टाइम पे लोग ज्यादा आपको दरवाजे खोलने नहीं देंगे, अंदर आने नहीं देंगे, पर आप मास्क पहनिए, हाथ में सैनिटाइजर लीजिए, फिर उनके घर के पास जाएंगे तो वो शायद आपको अंदर आने देंगे, वो आपको जो बैकयार्ड है वहां जाने देंगे, देखने देंगे।
ये ऐसा टाइम है जब खुद जो दूसरे लोग हैं वो डरेंगे कि आपका बर्ड उनके घर जाए, क्योंकि ये टाइम जो है कोरोना वायरस का टाइम, उसमें कुछ लोगों को डाउट आता है कि बर्ड्स को भी शायद वायरस हुआ होगा, वो अगर हमारे घर पे आया तो हमको भी इन्फेक्शन हो सकता है। ये सोच के वो पूरी कोशिश करेंगे कि आप आपका बर्ड आपके घर लेके जाओ। एक बहुत अच्छी चीज आप कर सकते हो वो ये है कि जब आपका बर्ड आपके साथ है, मतलब अभी जो लोग मेरा वीडियो देख रहे हैं उन, उनको, उनका बर्ड अभी उनके पास है, तो आप एक चीज अगर आपने अब तक नहीं किया है तो अभी कीजिए। आपके बर्ड को आ, बात करते समय, आपका बर्ड बात करते समय आप वीडियो लीजिए। मतलब आ, वो जब कुछ आवाज़ें निकालता है या आप जब उसको फीडिंग कर रहे हो तो वो कुछ आवाज़ें करता है, वो टाइम पे आप उसका वीडियो लीजिए और वो वीडियो आप रेगुलरली आपके बर्ड को सुनाइए, ताकि वो जब वो आवाज़ सुनेगा तो उसको फेमिलियर फील होगा कि मेरा है, मेरी है, या तो उसको लगेगा कि कोई और बर्ड बात कर रहा है, तो आपका बर्ड उस वीडियो पर रिस्पॉन्ड करना चाहिए। ऐसा वीडियो आप निकालिए। ये वीडियो निकालने का मकसद ये है कि कल जाके अगर आपका बर्ड उड़ गया है तो आपके पास अगर कोई ऐसा इंसान नहीं है जिससे आपका बर्ड सबसे ज़्यादा प्यार करता हो, या आपका बर्ड के पास कोई कंपेनियन नहीं है, कोई साथी नहीं है जो उसे आपको ढूंढने में मदद करेगी, तो वो टाइम पे ये वीडियो आपको काम करेगा। ये वीडियो में जो आवाज़ें वो बर्ड निकाल रहा है, जो आवाज़ें आप कर रहे हो, वो आवाज़ सुनकर अगर आपका बर्ड उड़ गया है, किसी पेड़ पर बैठा है, वो आवाज़ सुन के वो इमीडिएटली उस पर रिस्पॉन्ड करेगा और आपको उसको ढूंढने में आसानी होगी। तो ऐसी छोटी छोटी चीज़ आपको अभी से आपके बर्ड को सिखाना है। मेक श्योर आप आपके बर्ड को इवन नाम सिखाओ। मतलब मुझे रियो कैसे मिला, टू मंथ्स पहले रियो उड़ गया था, मैंने उस पर भी वीडियो बनाया था और मैंने चार टिप्स दिए हैं उसमें, आप आपके बर्ड को कैसे ढूंढोगे, वो टिप्स मुझे काम कर गई। तो आप बेसिक चीजें आपके बर्ड को सिखा सकते हो, जैसे कि आपको उसको अपना नाम सिखाना है। जब मैं रियो को रियो बुलाती थी, वो इमीडिएटली आवाज करता था, इमीडिएटली उसको पता होता था कि मैं आ रही हूँ। तो मैंने क्या किया, जब मैं इसे बेबी बर्ड लाई थी तो मैंने इसको बास्केट में रखा था और एक रूम में रखा था। जब भी मैं उस बास्केट को खोलने से पहले, उस रूम में जाने से पहले, पहले ही वो दरवाजा खोलने से पहले मैं वहीं से रियो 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 ऐसे बुलाते आती थी, ताकि मुझे आ, वो आवाज करके सुनाई। ये चीज मुझे हेल्प कर गई। अगर मैंने कभी रियो को आवाज दी, रियो बुलाया और उसने मुझे रिस्पॉन्ड नहीं किया, तो मैं उसका बास्केट नहीं खोलती थी। मैं हमेशा ऐसे ही करके आती थी, जिस वजह से वो जब मुझे रिस्पॉन्ड करेगा तभी मैं उसका बास्केट खोलूंगी। तो इसको आदत हो गया था कि मैं जब बुला रही हूँ तो उसको रिस्पॉन्ड करना है, तभी ही उसका बास्केट खुलेगा या उसका केज खुलेगा या उसको कुछ खाने मिलेगा। ये मुझे आदत लगा दी थी। तो आप भी ऐसा कुछ कीजिए, आप उसके पास जाइए, उससे पहले जाने से पहले, उसका बास्केट खोलने से पहले, उसका केज खोलने से पहले उसका नाम पुकारिए और वेट कीजिए कि वो उस नाम पुकारने के बाद रिस्पॉन्ड करे। वो जब रिस्पॉन्ड करेगा, तभी आप उसका केज या बास्केट खोलिए। ये आपको बहुत मदद करने वाली है अगर आप ये ट्रिक अपनाओगे। पहला तो है उसका नाम पुकार के उसका नाम आपको याद दिलाना है, उसको आपकी आवाज़ याद रहनी चाहिए। और सेकंड है वीडियो बनाना। वो जब बात कर रहा है या जब आप उसको खाना खिला रहे हो तो वो जो आवाज़ें निकाल रहा है, ये सब अगर आपने वीडियो बना के रखा और उसको रोज वो वीडियो दिखाइए, उसको वीडियो सुनना चाहिए और वो सुनने के बाद एक दिन ऐसा हो गया वो खुद भी उस वीडियो को सुन के आवाज़ें करेगा। तो वो जब टाइम आता है, वो टाइम आपको बहुत हेल्प करेगा आपका बर्ड ढूँढने में।